जहां देश वासियों का सपना तूट चुका है बहुत अच्छा उस्टेलिया ने खेला एक तरह से पूरा वन साइड़ेड मैच सबी जबर्दस प्रदर्शन आप गेनवाजी की बात करो आप फिल्डिंग की बात करो और जिस तरह से फिनिश किया यह टॉर्णमेंट और जिस तरह से चटी बार उन्होंने विश्व कप अपने नाम किया जिया चे विकट से जीतने के बाद और जैसा पैट कमिज ने का था कि हम पूरे स्टेडियम को शांत कर देंगे उन्होंने तो पूरे देश को एक सुचालिस करोड़ों का जो जश्न का सफना था वो ही शांत कर दिया हाँ जी वो कर दिया आना थिंक पूरा कॉंकर्चलेशन देना चाहता है अस्ट्रेलिया को बिकॉज वो बेटर क्रिकेट खेले इंडिया ने सबसे बेटर जैसे ग्रूप स्टेज खेल पाई पड़ जो बड़े मैच्चेश है आई थिंक अस्ट्रेलिया की टीम की टेंपरमेंट बेटर है और वो जो मोमेंटम उनोंने बनाया वो फाइनल तक वो लेकर गए हमारा भी मोमेंटम था लेकिन वो एक वाइक गेम में ना टेमपरमेंट बड़ी स्ट्रॉंग है पड़ जो बारत की है ना वो सेमी फाइनल के पता नहीं फायनल में जब आते हैं वो कमी है यह कमसोरी है I think यह थोड़ा मेडी जब बाद में रवियू करेंगे तोचेंगे हम बड़ी सेमुझ आते हैं फाइनल आता हैं हम हार क्यों जाते हैं टीट्वेंट टीमें में ऐसे ही किया इंग्लेंड के खलाफ अभी उन एस्ट्रेलिया के खलाफ कर दिया अधिंग यह बारत टीम ग्रूप स्टेज में अच्छी है पर बड़ियों गेमों में टेंपरमेंट बहुत कम्जोरी है यह टेंपरमेंट या ओवर पैट कमिंज ने जो कहा वो करके दिखा दिया फैंस में काफी नाज़की जरूर है क्योंकि फैंस का ही कहना है कि आपके दस मैच बहुच चे खेले लेकि जब जो जिस दिन के लिए आप यह मैच खेले वो मैच नो अपनी खेल पाएं क्योंकि अपकी दस जीट किसलिए थी क कि फाइनल में अस्ट्रिया को और आओ लेकिन आप नहीं आरा पाएं और कि इस एक मब प्रूफ किया कि उससे स्ट्रॉंग टीम क्यों कहा जाता है बड़े मैचों का खेलाडी इससे क्यों कहा जाता है फैंस का यह भी कहना है कि क्यों भारतिय बल्ले बाजों ने अपनी पि ख़ोँ क्यों कि ऐख यह कह रहे हैं कि आपको स्पेरिंग प्रीम पिच चाहिए और आपके स्पीनर्स में दिन जिस दिन फ吉 विकेट निकालना पा रहे आप for a दो दिन पहले है पिचुच Rea लेकिन ने पेच में झ我觉得 निन पॉसके में था उर बहूत रही है विच ऐस्म कराएं चाहिए हम सुर्कुमार यादव की बात चले की शोर बता था कि सुर्कुमार यादव पुल चौट खेलने जाते हैं उनको स्लोवर के इंडालते जाओ एक पेवारेंगे दो पेवारेंगे लेकिन पीसरे प्याउड हो जाएंगे उस रैप में लिया तो कहूं कि आज अ कि हारें तो फीट पेजें बोलते कि इसने बॉलिंग खराब डाली जब दस गेम जीती थी जब इंडिया के लिए सबने वावा किया था पर जब एक जीत आर गए तो उसके लिए खराब नहीं बोला चाहिए तीम इंडिया के साथ हैं हम लोग और गेम का एक निया में तो ए अच्छा होता जी बिलकुल और ठीक है उस्टेलिया का दिन था लेकिन ये बात तो है कि वो पिच भी अपने हिसाब से हमारे हिसाब से थी हमारे फेवर में लग रही थी लेकिन उसमें भी अपने होम ग्राउंड में एक लाग तीसेजार लोगों के सामने क्या जो मॉंटी क आजता है जब बड़ा मैच आता है तक क्या हम प्रेशर में आ गए बिलकुल आ गए और जिस तरह का क्रिकेट खेला जिस तरह का क्रिकेट खेला दस बार इतना अच्छा क्रिकेट खेलने के बाद जब आप फाइनल में आते है और इसा जब प्रशन करते है तो जो नाम हम ल इस मैश में तो चारो खाने चित, आप फिल्डिंग की बात करो, आप बले बाजी की बात करो, आप गेन बाजी की बात करो, मौका ही ने दिया भारत को, एक मौका निकल आया था, शुरुआच जिस तरह से की थी शुरुईच शर्मा ने, लेकिन खुच शुरुईच वर्ल्ड चैंपियन्स जिस्पीत मायूस वैंज आपके साथ भी दिख रहे हैं जिस्पीत आवाज आ रही है बिल्कुल किशोर आवाज आ रही है क्योंकि यहाँ पर फैंस काफी ज़्यादा मायूस है बहुत दूर से आए हैं आप कहा से आई थी माच देखने हैं हम लोग सिंगरपूर से आए हैं और मेरी बेडी पहली बार देखने आ रही है उसको क्रिकेट मेरा बेटा पान साल का और यह नौ साल की तो उनका फर्स टिकेट मैच है तो यह कहें कि आप माच कि दिए हां यह क्या क्या आज टीम इंडिया ने जैसा परफॉर्म किया है इसको थड़ा है लिए अप बताई आज की परफॉर्मेंस के बारे तो देखिए ऐसा है कि सुखे दुखे समो बुतुआ लाबा लाबो जो जो भगवत किता का मंत्र है तो सुख दुख लाब लाब और जाई विजाई होता रहता है जिन्दगी में हर एक की हम 10 मैच जीते वो भी हमें सोचना चाहिए आज कि 11 मैच हार गए तो वो होता है ऑस्ट्रेलिया का जो प्लानिंग था वो बहुत क्लिनिकल था और बहुत सि सिंगापूर से आया हूं और मैं तो बस यहीं चाहरा था कि यह वर्ल्ड कप टीम इंडिया रोहित शर्मा के लिए जीते पर मैं यह कहूंगा कि आज की मैच हम हारे भी रोहित के वज़े से क्योंकि वो इतने अच्छे फॉर्म में थे और एक आफ स्पिनर को उन्होंने जी जी मैं जस्पीत आपको रोक रहा हूं अमरित के पास कुछ मेसेज आए शायद अमरित क्या ख़बर है किशोर खबर तो यह हैंगी कि भारती टीम के फैंस कुछ जो ऐसे खिलाड़ी है वो रो रहे हैं भायूस है वो पने परफॉर्मेंस है क्योंकि किसे को अमीड नहीं थी कि वो उस तरह का परफॉर्मेंस होगा फिलाल टीम इंडिया भी डेसिंग रूम में है और सारे है लेकिन महौल जो टीम का है जो डेसिंग का जो है वो थोड़ा गमगीन है प्लेयर्स को भी पता है कि वो अच्छ क्या खोए है जो पाते पाते वो रहा कि किशोर कि वोगरा प्लेघ कि वो बहा भी तरह कि वो बंडियाद आ सारे खोए है